हरे कृष्णा, मैं मोवनी। आज हम बनाएँगे वाइट Pasta. Pasta बनाने के लिए मैंने एक cup Pasta लिया है। मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है। चार cup पानी डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक चम्मच तेल डाल देंगे। पानी को बॉईल होने देंगे। इसमें डालेंगे एक cup Pasta और करीब दो से तीन मिनट तक हमको पास्ते को अच्छी तरह से पकाना है। Pasta हमारा बॉईल हो चुका है। इसे चेक करने के लिए हम एक नाइफ़ लेंगे और पास्ते को बीच में से काट के देखेंगे। Pasta हमारा बॉईल हो चुका है। गैस बंद कर देंगे। पास्ते का पानी हम निकाल लेंगे और ऊपर ठंडा पानी डाल देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच Butter डालेंगे। दो बड़े चम्मच डालकर तेल गर्म करेंगे। Butter हमारा मेल्ट हो चुका है। मैंने चार चम्मच मैदा लिया है। थोड़ा सा मैदा डाल लिया है और अच्छी तरह से मिला लेंगे। बचा हुआ मैदा भी डाल देंगे और अच्छी तरह से करीब दो मिनट तक अच्छी तरह से पकाएँगे। मैदे को हमको एक मिनट तक पकाना है। इसमें डालेंगे हम डेढ़ cup दूध, आधा चम्मच शक्कर डालेंगे, नमक डालेंगे आधा चम्मच आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। Oregano डालेंगे आधा चम्मच, Chilli flakes डालेंगे आधा चम्मच और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। Pasta जो हमने बॉईल किया था ना, उसे डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। पास्ते को हमको करीब एक मिनट तक पकाना है। इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ cup Chees. आपके पास चीज़ ना हो तो चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं और अच्छी तरह से सभी को मिला लेंगे। गैस बंद कर देंगे। Pasta हमारा बनके तैयार हो चुका है। दस मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। यम्मी चीज़ी Pasta प्लेट में सर्व करें। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक्स और सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें।